आज पूरे देश के किसानों ने अपनी मांगों को लेकर भाजपस सरकार के विरोध जगा जगा अंदोलन कर रहे हैं तो वही दिनांक 8 दिसंबर 2020 को किसानों दुआरा अपनी मांगों को लेकर भारत बन का अखवान किया था जिसको लेकर राष्टवादी पार्टी के बैनर तले रसूल खान, शकील अंसारी, कॉंग्रेस के शमीम कुरेशी तथा खाड़ी पर रिक्षचालक मालक के कारिकरताओं ने मिलकर भिवंडी तालुका की खाड़ी पार काटई, कामबा, इन सब परीसर में सभी कारोबार को बंद करके किसानों के बंद के आहवान का समर्थन कि आए देखे सकी एक रिपोर्ट सनमानिय भगवान टाउरे जी के आदेश से आज हम एक राष्चवादी के एक कारिकरता होने की हिसाब से मेरे शेत्र में खाड़ी पार खुनी मेरा शेत्र है और उसमें सयोगी कॉंग्रेस के लीडर शमीम कुरेशी और इन सीपी के वरिष्ट नेता शकील अंसारी जी और टीम और रिक्षाव उनियन के सभी पद अधिकारी रिक्षाव उनियन का अद्देख्षण और यहां के अस्वेशन, दुकान अस्वेशन के वेपारी संगटना सब बंग के अंदर सयोग किया, मैं उनको राष्ट वदी की तरफ से भी अभी नंदन करता हूं और बारत रिक्षण के अंदर तन-मन-धन से सयोग दिया ताकि यह काला कानून जो मोधी सरकार ने नाफिस किया, एक काला कानून जल्दी से जल्दी वापस होना चाहिए, यह तो इस बड़ा अंदोलन इस देश के अंदर छेड़ने की शक्यता करता यह एतना ही, और सो टक के बड़ अंदोलान चीड़े भी कर रहेगे नहीं, बोधी सरकार को उखाड़ फेकने के काम, भारते नागरी घी कर सकते ही तेश के अंदर, जब तक किसानों को नहीं नहीं मिलेगा, ये अंदोलान पर करार रहेगा, सरकार को अभी भी होसाना चाहिए, उसके नाखुल लेना चाहिए, और मोधी सरकार ने इस काले कानून को जल्द से जल्द रट करना चाहिए, ऐसी माग हमारे खाड़ी पार फूरी शेतर के तमाम नागरीकों से, और तमाम राज्किये पक्षे के नेताओं से, और तमाम इंजियों चलाने वालों से, और रिक्षे उनियन वालों ने आज इस सबी का अभी नंदर करता हूं और सबी नागरीकों को जो महनत कस्त नागरीक है, इनोंने अपना पुरूजी रोडी छोड़कर इस सेथकरियों के थन्दे को खंञा लगा कर एक जाहिर पाथिम पर जाहिर किया, मैं उनका भी नंदर करता हूं, जै हिंद, जै भाराज, जै म उनके खिलाब जो काला कानून नाफिस किया गया है, मोधी सरकार इसे रद्द करें, यही हैं आगी चंता की मांग है। और हर बेवापारी के लोग, हर लोग, हर समाज के लोग इसानों के साथ में हैं, तो हिंदुस्तान है। और किसानों को पाटिंबा देना हमारा याखला की फर्स है, बहुत सारे लोग जो है, यह सोच रहे हैं किसान लोगों का अंदोलन है, यह किसान लोगों का अंदोलन नहीं है, बलके भारत के हर उस नागरिकों का अंदोलन है, जो अन्याए के खिलाब है, यह लड़ाई अन्या का इस्तेमाल कर रहे हैं हमारे जो सीक भाई जो आज बॉरडर के ओपर बैठे हुए है लाखों की संक्या में बैठे हुए लाखों की तेदाद में बैठो हाँ सर्दी इतनी ज्यादा है दिल्ली के अंदर उसके बाउजू सरकार ट्रस्स श्मस्द नहीं हो रही है तो इससे ज कोड़ने के लिए हम जैसे लोग हम जैसे नागरिक हम जैसे भारत वासी अगर किसानों का साथ देते हैं तो इन्शालला लज़िम ये काला कानून खत्व होगा और एक नई कामियाभी एक नई सिम्ट के तरफ हमारे किसान लोग आगे बढ़ते रहेंगे जैजवान जैजवान अगर ये कानून वापस नहीं लेती है तो भीवन्डी के अंदर हर वो अंदोलन किया जाएगा जिसकी संभावना सरकार कर भी नहीं सकती है और अल्ला का हिसान है शुक्र है कि यहाँ पर महाविकास आधिकारी आगारी की सरकार है यहाँ पर लाओ और कानून को पूरा कंट जे जवाद, जे जवाद, जे जवाद, जे जवाद, जे नजय को इ50 को इंसाब मिनने ही चाहिए, जे जर्अजियो के काना कादून नाथिना से प्रत भाषत पाई दे, मोधी सरकार ह हुआँ 좋़ हुआज! मोधी सरकार हुआँ!